मुस्लिम देशों ने मुहर्रम में छाती पीटने और खून बहाने को बैन क्यों कर दिया गया? आखिर क्यों bihar के एक गांव में हिंदू भी मुहर्रम मनाते हैं? आखिर क्यों मुहर्रम को कहते हैं शोक का महीना? नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज़ 15 और आपके साथ मैं सुम्बिका। आज दुनिया भर में मुहर्रम का त्योहार मनाया जा रहा है। हालांकि इस बीच एक मुस्लिम देश ने मुहर्रम में छाती पीटने और खून बहाने को बैन कर दिया है। शरिया कानून के तहत चलने वाले देश Afghanistan में तालिबानी शासन ने इसे गलत करार देते हुए पूरी तरह से बैन कर दिया है। इसके साथ ही इसको लेकर taliban ने कड़े कानून भी बनाए हैं, जिसमें कहा गया है कि शोक मनाने वाले समूहों को अब खुद को मारना मना है। मुहर्रम में छाती पीटना और खून बहाना पूरी तरह से वर्जित है। आदेश नहीं मानने को बुरे अंजाम भुगतने की चेतावनी दी गई है। वहीं कानून बनाने से पहले शिया धर्म के गुरुओं से सहमति ली गई है। Afghanistan में कानून बनाने से पहले तालिबानी शासन ने बैठक बुलाई, जिसमें शिया धर्म गुरुओं से सहमति पत्र लिए गए और उनसे हस्ताक्षर करवाए गए। taliban ने स्पष्ट तौर पर यह कह दिया है कि इस कानून के तहत किसी को भी मुहर्रम को मजाक बनाने की अनुमति नहीं दी जाएगी और जो शर्तों को नहीं मानेंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी होगी। वहीं आपको बता दें कि ये जानकर आपको हैरानी होगी कि एक जहां एक तरफ इस देश में मुहर्रम मनाने को बैन किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ जो है bihar से एक बड़ी चौंका देने वाली खबर सामने आई है, जिसे सुनने के बाद आपको भी हैरानी होगी। bihar का एक गांव ऐसा है जहां मुहर्रम सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि हिंदू भी मनाते हैं। ऐसी एक प्रथा bihar में पिछले 100 सालों से चलती आ रही है। bihar के कटिहार का हिंदू समुदाय पिछले 100 सालों से अपने पूर्वजों से किया वादा निभाते हुए मुहर्रम का त्योहार मना रहे हैं, जिसकी चर्चा bihar में ही नहीं बल्कि देश भर में हो रही है। एक सदी बीत गई लेकिन मोहम्मदिया हरिपुर गांव के लोगों ने अपने पूर्वजों से किया वादा नहीं तोड़ा। यहाँ के हिंदू झरनी के गीत और तमाम रीत रिवाजों के साथ पिछले 100 सालों से ज्यादा समय से मुहर्रम मना रहे हैं। खास बात यह है कि लगभग 5 किलोमीटर के क्षेत्र की आबादी वाले इस गांव में एक भी मुस्लिम परिवार नहीं रहता है, लेकिन फिर भी हर साल मातम का त्योहार मुहर्रम यहाँ पूरे रीति रिवाज के साथ मनाया जाता है। स्वर्गीय छेदी शाह की मजार से जुड़ी मुहर्रम की ये कहानी बड़ी ही दिलचस्प है। गांव वालों का कहना है कि ये जमीन वकाली मियां की थी, लेकिन बीमारी से उनके बेटों की मौत हो गई। इसके बाद वह इस जमीन को छोड़कर चले गए, लेकिन जाने से पहले उन्होंने छेदी शाह को जमीन देते हुए वादा किया और कहा कि ग्रामीणों को शोक का त्योहार मुहर्रम पूरे रीति रिवाजों के साथ मनाना होगा। पूर्वजों से किए इस वादे को पूरा करते हुए आज भी इस गाँव में हिंदू मुहर्रम का त्योहार बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। इसलिए भी ये महीना मुसलमानों के लिए खास होता है। दुनिया भर में मातम का ये त्योहार मुस्लिम मनाते हैं। bihar में एक ऐसी जगह है जहां हिंदू इस त्योहार को मनाते हैं। मुहर्रम महीने के दसवें दिनों को आशुरा के रूप में मनाया जाता है। इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से इसे मुहर्रम के रूप में देश भर में मनाया जा रहा है। इस्लाम के मुताबिक रमजान के बाद दूसरा पाक महीना मुहर्रम होता है। आज ही के दिन इस्लाम के अंतिम पैगंबर मोहम्मद के नवासे हजरत इमाम हुसैन ने अपने बहत्तर साथियों के साथ शहादत दी थी। उनकी शहादत का दिन मुहर्रम महीने का दसवां दिन था। मुहर्रम को इमाम हुसैन की कुर्बानी का दिन माना जाता है। शिया मुसलमान उनकी शहादत के शोक को मुहर्रम के तौर पर मनाते हैं। मुहर्रम के दिन शिया मुसलमान काले रंग के कपड़े पहनते हैं और, और ताजिए का जुलूस निकालते हैं। लोग इस दिन खुद को घायल कर इमाम हुसैन की शहादत का शोक मनाते हैं। वहीं सुन्नी मुस्लिम ताजिए नहीं निकालता, लेकिन वह मुहर्रम के दिन सिर्फ इबादत करता है। तो हमारी आज की इस जानकारी में बस इतना ही। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।